यूपी चुनाव से पहले मोदी सरकार की नीतियों के विरोध में आज कांग्रेस ने पदयात्रा निकाली। Amethi के जगदीशपुर से हारीमाऊ तक की इस पदयात्रा में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा और rahul gandhi शामिल हुए। दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव हारने के बाद rahul gandhi की ये दूसरी Amethi यात्रा है। इससे पहले चुनाव नतीजों के बाद दस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को rahul gandhi amethi पहुंचे थे और अब करीब ढाई साल बाद फिर से rahul gandhi amethi में हैं।
हमारे साथ कांग्रेस नेता rahul gandhi. Rahul gandhi जी, आज Amethi आकर के कैसा लग रहा है? काफी दिनों बाद आप आए हुए।
बहुत बढ़िया लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
ये आप आपने गिनाया इतना पुराना रिश्ता है, काफी दिन बाद आप आए, क्या उसकी महक आपको आज भी मिली?
नहीं नहीं, तो जैसे मैंने बोला
सर सर सर
बहुत खुशी हुई मुझे आज आकर,
त्रिपाठी भी छोड़ दिए।
पुराना रिश्ता है, लंबा चलेगा।
एक और सवाल, जब आपने कहा पुराना रिश्ता लंबा चलेगा, कई लोगों के मन में आया कि rahul gandhi फिर यहाँ से प्रतिनिधित्व फिर चुनाव लड़ेंगे यहाँ से।
देखेंगे, मगर रिश्ता तो है पूरा।
अच्छा, आखिरी सवाल मेरा ये कि आप लगातार हिंदू और हिंदुत्व का फर्क बता रहे हैं, आपको लगता है कि ये जो एक नया आप प्रयोग कर रहे हैं पॉलिटिक्स में, क्योंकि इस, इस विषय को छेड़ने से लोग डरते हैं पॉलिटिक्स में, आप जो नया प्रयोग कर रहे हैं इसको लेकर कितने आसान्वित है कि ये लोग समझेंगे?
देखिए, ये नया विषय नहीं है, मैंने उदाहरण दिया महात्मा महात्मा गांधी का जो हत्यारा था, महात्मा गांधी को गोली मारी छाती में तीन बार, वो उसके दिल में नफरत थी, कायर आदमी था, और जिस व्यक्ति की छाती में उसने गोली मारी
जी
वो वो किसी से नहीं डरता था, वो सच्चाई के रास्ते पे चलता था, और चाहे कुछ भी हो जाए वो सच्चाई के रास्ते से नहीं हटता।
राहुल जी, priyanka gandhi बहुत उत्तर प्रदेश में लगातार दौरे कर रही हैं।
ठहरिए, बोलने तो दीजिए, क्यों आप टेंशन क्यों ले रहे हैं? तो एक तरफ हिंदू, दूसरी तरफ हिंदुत्ववादी, इसमें बहुत बड़ा फर्क है। जो हिंदू होता है वो अपने डर के सामने कभी नहीं झुक सकता, अपने डर को वो नफरत में, क्रोध में कभी नहीं बदल सकता। जो हिंदुत्ववादी होता है, सावरकर जैसे, जैसे ही उस पर थोड़ा दबाव पड़ता है, वैसे ही उसको थोड़ा डर लगता है, वो मत्था टेकता है, कोलैप्स कर जाता है और कांपने लगता है। ये फर्क है हिंदू और हिंदुत्ववादी।
एक सवाल ये कि गंगा एक्सप्रेसवे का आज उद्घाटन किया उन्होंने, कह रहे हैं चार चार एक्सप्रेसवे हमने दिए, एक तरफ धर्म काशी कॉरिडोर का, अयोध्या में राम मंदिर, एक तरफ धर्म और दूसरी तरफ विकास, इन दोनों बीजेपी बीजेपी दोनों लेके
किसको दिया? किसको दिया? नहीं, मतलब दिया किसको ये एक्सप्रेस?
ठीक है,
देश की जनता को कह रहे हैं हमने समर्पित चार एक्सप्रेसवे बना दिए, तो धर्म और विकास दोनों एक साथ लेके चल रहे हैं।
कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट
आपको लग रहा है धर्म और विकास का कॉकटेल बना करके उत्तर प्रदेश या फिर देश के चुनाव में नई रणनीति बीजेपी बना ली?
तो किसान के जो बिल हैं वो विकास है, नोटबंदी विकास है, जीएसटी विकास है, और सबसे ज़्यादा बेरोजगारी विकास है, महंगाई विकास है। अगर आप इसको विकास मानते हो तो आपका ये व्यू है, मेरा तो अलग व्यू है।
मैं ऐसा नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ प्रधानमंत्री एक तरफ काशी कॉरिडोर, दूसरी तरफ गंगा एक्सप्रेसवे।
तो मैं कह रहा हूं कि विकास नहीं हो रहा देश में।
एक सवाल सर, priyanka gandhi उत्तर प्रदेश में आप देख रहे हैं लगातार सक्रिय हैं जब से महासचिव बनी है। एक सवाल प्रियंका जी, इस बार क्या उम्मीद है, क्योंकि आप लगातार मुस्कुरा रही थी, मैंने देखा यहाँ पर अपने घर आकर के, क्या इस बार क्या उम्मीद है?
उम्मीद तो यही है कि अच्छा करेगी कांग्रेस। हम लोग लड़ रहे हैं, सबसे ज्यादा हम लड़ रहे हैं। बाकी जितने भी विपक्ष के दल हैं आपने देखा है, आप यहाँ देख रहे हैं पिछले दो सालों से लड़ नहीं रहे, हम लड़ रहे हैं। तो उम्मीद तो यह, हमने संगठन भी बनाया अपना, उम्मीद तो यह है कि अच्छे नतीजे आएंगे।
बहुत लोग मैम कह रहे हैं कि दो हज़ार चौबीस की भी तैयारी priyanka gandhi उत्तर प्रदेश में बहुत एक्सटेंसिव अंदर तक जाके कर रही है। दो हज़ार चौबीस दो हज़ार बाईस दोनों एक साथ।
क्यों नहीं, जैसे एक्सटेंसिवली हम कर रहे हैं, हम एकदम मतलब अब ग्राम तक हमने अपना संगठन बना दिया है जो पिछले तीस सालों से नहीं बना था। तो बिल्कुल हम लगातार काम करते रहेंगे और हम सत्ता के लिए नहीं कर रहे हैं, हम इस हम अपनी।
सच्चाई के लिए, सच्चाई और झूठ की लड़ाई है, सच्चाई अंत में जीतती है। Thank you.
Rahul ji, Rahul ji sir, ये थे कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi जो कह रहे हैं कि सच और झूठ की लड़ाई वो उत्तर प्रदेश में लड़ रहे हैं और हमेशा सच जीतता है। कैमरामैन जयपाल रावत के साथ अरुण सिंह, news eighteen India, Amethi.
उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने यमुना को साफ और निर्मल बनाने का काम और तेज कर दिया है। नमामि गंगे योजना के तहत मथुरा वृंदावन में यमुना में गिरने वाले करीब पैंतीस नालों में इकतीस नालों को बंद कर दिया गया है। सरकार का दावा है कि मथुरा वृंदावन में यमुना नदी गंदी ना हो, इसके लिए बड़े स्तर पर काम किया जा रहा है। शहर का पानी यमुना में ना गिरे, इसके लिए करीब साढ़े चार सौ करोड़ की लागत से सीवर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया गया है। यमुना के घाटों पर कूड़ेदानों की अलग से व्यवस्था की गई है। शहर में रहने वाले साधु संतों का कहना है कि राज्य सरकार यमुना की सफाई में जुटी है, लेकिन अधिकारियों की लापरवाही की वजह से यमुना साफ नहीं हो पा रही है।
ये जहाँ तक बात है जमुना जी की, जमुना जी की दशा तो दिन प्रतिदिन बिगड़ती ही जा रही है। पिछले कुंभ में बहुत प्रयास किया और जल भी खूब बढ़ा, लेकिन वर्तमान की स्थिति में जल में इतना भारी अभाव हुआ है, भारी कम जल है। और आशा समस्त ब्रजवासियों को और सनातन धर्मियों को है कि अगर ये सरकार अगर जमुना जी को सही नहीं कर पाई तो फिर तो लगता है हम लोगों को आशा तोड़नी पड़ेगी।
योगी सरकार की महत्वाकांक्षी योजना नमामि गंगे का असर देखने को मिल रहा है कि उसके कार्यों में तेजी साफ तौर पर दिखाई दे रही है। ये वृंदावन का नाला है, जो वृंदावन का जो नाला है जिसका पानी यमुना में गिरता है, जो यमुना को प्रदूषित करता है, अब इसको बंद कर दिया गया है। और ऐसे करीब बीस से पच्चीस नाले हैं मथुरा वृंदावन में जो अभी तक चिन्हित करके बंद किए जा चुके हैं। इनका पानी पहले यमुना में गिरता था, जो काफ़ी प्रदूषण फैलाता था यमुना के पानी में, और काफ़ी समय से आंदोलन चल रहा था कि ऐसे नालों को बंद किया जाए और जो एस टी पी है उसके उसका नवीनीकरण करके उसका उच्च उच्च स्तरीकृत करके उनमें उन कामों में तेजी लानी चाहिए। और वो असर अब काफ़ी हद तक देखने को मिल रहा है, क्योंकि मथुरा विधानसभा चुनावों में एक बड़ा मुद्दा यमुना की सफाई का जरूर बनेगा।
और यूपी के मेरठ का सौतीगंज बाजार पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस बाजार में मौजूद दुकानों पर चोरी की गाड़ियां काटने और उन्हें बेचने के आरोप है, जिसे देखते हुए योगी आदित्यनाथ की सरकार ने पूरे बाजार में ताला लगवा दिया। मार्केट एसोसिएशन का दावा है कि प्रशासन ने करीब पाँच सौ दुकानों को बंद कर दिया है, जिसका असर पांच हज़ार परिवारों पर पड़ रहा है। वहां काम करने वाले लोगों ने सरकार से दुकानें खोलने की मांग की है। वहीं बाजार बंद करने पर अब सियासत शुरू हो चुकी है। इस मुद्दे पर बीजेपी और समाजवादी पार्टी आमने सामने आ चुकी है। बीजेपी ने इस मुद्दे के बहाने अखिलेश यादव पर निशाना साधा, तो वहीं समाजवादी पार्टी ने बीजेपी पर लोगों को आतंकित करने और चुनाव के वक्त धर्म की राजनीति करने का आरोप लगाया।
नहीं, देखिए, दो कारण साफ समझ में आते हैं, क्योंकि हमने अखिलेश जी की सरकार भी देखी है, उससे पहले समाजवादी पार्टी की सरकार भी देखी है। एक तो उनका अपराधियों के साथ स्वाभाविक गठबंधन है। दूसरा क्या होता है कि यदि किसी अपराध के अंदर खासतौर से अल्पसंख्यक वर्ग है तो वो कार्रवाई करने से बचते हैं, नहीं करते हैं। और दुर्भाग्य ऐसा है कि ये जो मेरठ का जो अवैध काम था वाहनों के, चोरी के वाहनों के कटने का, इसमें अल्पसंख्यक वर्ग के भी थे और अपराधी तो थे ही थे, तो इसलिए उन्होंने कार्रवाई नहीं की।
रोज़ रोज़ नए नए जुमले घड़ने का काम जब से ये आए हैं दो हज़ार चौदह से लेकर अब तक, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे वो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट हो, इसके अलावा ये कोई काम नहीं कर रहे। अब चुनाव सर पर हैं तो ये सारे ऐसे काम करेंगे जिससे हिंदुस्तान पाकिस्तान, हिंदुस्तान अफगानिस्तान, तालिबान और हिंदू और मुसलमान, क्योंकि जब काम करने का लिए कुछ नहीं है, बताने के लिए कुछ नहीं है, विकास का कोई एजेंडा नहीं है, विकास का कोई काम नहीं है, तो इन्हीं बातों को लेके ये राजनीति करेंगे।
आप ये बताइए, सबसे पहले दुकानें बंद कर दी गई हैं, करीब एक हफ्ता होने को है, क्या कहना चाहेंगे? क्या आपको लगता है कि ये राजनीति की वजह से आपकी दुकानें बंद की गई हैं और क्या ये आरोप लग रहे हैं कि यहाँ पर चोरी के वाहन काटे जाते हैं?
ये तो अरे मेरठ तो हमारा बदनाम कर दिया गया सोतीगंज को, और ज़्यादा से ज़्यादा बदनाम कर दिया गया। इसे इस तरीके मोड़ पे ले आया, हाबू लाइन पे सब जगह, और ये सदर में सारे घी के कनस्तर, घी के कनस्तर, जो मेवा के ट्रक आते हैं उन्हें लूट जाते हैं, उनका कोई नाम नहीं आता। और इसमें सुनार हैं, सारे चीज हैं, सुनार माल खा जाते हैं और होता है बदनाम सोतीगंज।
क्यों ऐसा हुआ है और प्रशासन क्या कह रहा है? आपको क्या लगता है कि क्यों आपके साथ?
हमने प्रशासन के आदेश का पालन किया, अब प्रशासन गोलमोल जवाब दे रहा है। प्रशासन ने जब तो ये कहा था कि आप जी एस टी का बिल दिखा दो और इसके पेपर दिखा दो, इसका ब्यौरा दे दो। ब्यौरा दे चुके हैं, लगभग ब्यौरा दे हुए चार दिन हो गए। लेकिन अब जो आज हम मिल के आए हैं, आज हमें आश्वासन दिया लगभग पैंतीस दुकानें तुम्हारी।